फील्ड एरिया allowances, इस वीडियो के जरिए हम आपको फील्ड एरिया allowances के बारे में जानकारी देंगे, जिसमें से कि मुख्य जो फील्ड एरिया allowances है जैसे कि C F A, C M F A, C H A F A, H A U C A, S C C I A और सियाचिन, इनकी जानकारी देंगे और इनके लिए जो रेट निर्धारित किए गए हैं एज पर सेवन सी पी सी उसकी भी जानकारी देंगे। आइए देखते हैं कौन-कौन से फील्ड एरिया allowances आपको दिए जा रहे हैं। तीन फील्ड एरिया allowances यहाँ पे दिखाए गए हैं, C F A A, C M F A A, C H A F A A. इसमें पहला allowances जो है वो है सी एफ ए ए, यानी कि कंपनसेटरी फील्ड एरिया अलाउंस। और ये जो एरिया होते हैं जहाँ पर ये अलाउंस दिया जाता है वो होते हैं जहाँ पर ट्रूप को डिप्लॉय किया जा रहा है near the border for operational requirement के लिए, यानी कि ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट के समय बॉर्डर पर जो ट्रूप डिप्लॉय रहती है उन्हें सी एफ ए दिया जाता है। सी एफ ए के साथ साथ आपको H A you C A भी मिल सकता है, प्रोवाइडेड कि H A you C A की कंडीशन फुलफिल हो रही हो। दूसरा अलाउंस है सी एम एफ ए, यानी कि compensatory modified field area allowance. Field area में जो यूनिट्स होती हैं उनको सपोर्ट करने के लिए जो ट्रूप डिप्लॉय होती है वो सी एम एफ ए के लिए एलिजिबल होती है। इसी तरह जो तीसरा अलाउंस है वो है आपका C H A F A A, यानी कि चाफा, और ये अलाउंस है highly active field area allowance, जिसे कि गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है हाईली एक्टिव एरिया, वो एरिया में ही ये अलाउंस दिया जाएगा। तो जो ट्रूप्स या जो पोस्टेड होते हैं हाईली एक्टिव फील्ड एरिया में उन्हें ये अलाउंस दिया जाता है। आइए देखते हैं कौन-कौन सी कंडीशन है C F A, C M F A और C H A F A लेने के लिए। देखिए जो लिस्ट है, एक कोर नोटिफिकेशन होता है जो कोर कमांडर के द्वारा नोटिफाइड किया गया है, उसके अंदर वो सारी यूनिट्स और फॉर्मेशंस के नाम होते हैं जो फील्ड एरिया और मॉडिफाइड फील्ड एरिया अलाउंस लेने के लिए एलिजिबल हैं। तो उन सभी यूनिट्स के नाम और फॉर्मेशन की एक लिस्ट कोर कमांडर के द्वारा नोटिफाइड की हुई आपके कंसर्न पीओ के पास जाना बहुत जरूरी है, ताकि उस पीओ को ये पता रहे कि आपकी ये यूनिट जो है वो फील्ड एरिया में है और आप फील्ड अलाउंस लेने के लिए एलिजिबल है। दूसरी है सी एफ ए और C M F A are not admissible to static unit, यानी कुछ ऐसी यूनिटें हैं जो एरिया तो वही है फील्ड यूनिट का, लेकिन उनको कोई भी फील्ड अलाउंस नहीं मिलता, जैसे कि training centres, recruiting offices, military firm, record offices, NCC directorates and its unit, यानी उनकी जो यूनिट है और टीए यूनिट, अगर वो एम्बॉडीड नहीं हुई है तो, अगर वो एम्बॉडीड है तो उनको मिलेगा, अदरवाइज उनको नहीं दिया जाता है सी एफ ए और सी एम एफ ए।
सीएमएफए के साथ दूसरा कोई भी कंपनसेटरी अलाउंस नहीं दिया जाता है। इसी तरह अटैचमेंट के केस में अगर 14 दिन से ज़्यादा का अटैचमेंट है तो उसको अलाउंस दिया जाएगा, ये फील्ड अलाउंस, अदरवाइज उनको अलाउंस उससे कम है 14 दिन से तो ये अलाउंस नहीं दिया जाता है। सीएफए और सीएमएफए जो सीज्ड होता है ये उस कंडीशन में सीज्ड होता है जब आपकी यूनिट जो फील्ड एरिया में है, आपके, अ, फील्ड पोस्टिंग पे है और वहाँ से ये यूनिट आपकी मूव हो जाती है, मतलब कि फील्ड एरिया से आप बाहर आ जाते हैं, आपकी यूनिट पूरी बाहर आती है तभी ये बंद होता है। और या तो फिर आप A W L, O S L, deserter या मिसिंग है तो उस कंडीशन में सी एफ ए और C M F A seized हो जाता है। सी एच एफ ए के केस में एनुअल लीव, सिक लीव और हॉस्पिटल अगर 28 दिनों से ज़्यादा होता है तो ये सीज्ड हो जाता है। सी एल अगर 30 दिन से ज़्यादा है और टेम्परेरी ड्यूटी अगर 21 दिन से ज़्यादा है तो ये सीज्ड हो जाता है। हॉस्पिटलाइजेशन के केस में अगर किसी भी पीबीआर का जो भी हॉस्पिटलाइजेशन हुआ है वो अगर उसकी गलती के कारण अगर वो डिस-, डिसेबिलिटी हुआ है कुछ या फिर वो सिकनेस हुआ है जिसमें इंडिविजुअल का फॉल्ट है, उसकी गलती के कारण हुआ है, तो उसका फील्ड सर्विस कंसेशन स्टॉप हो जाएगा, चाहे वो 28 दिन से कम का ही क्यों ना हो। आइए देखते हैं कि एज पर सेवन सीपीसी CFA, CMFA और CHAFA के रेट क्या हैं। सीएफए इसका रेट है फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ। इसी तरह सीएमएफए इसका रेट है थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ और CHAFA इसका रेट है nine thousand seven hundred rupees per month.
आइए देखते हैं कि ऊपर बताए गए फील्ड अलाउंस के अलावा और कौन से फील्ड अलाउंस मिलते हैं। H A U C A, high altitude and uncongenial climate allowance, ये तीन कैटेगरी में है, लोअर रेट, हायर रेट और स्पेशल रेट। जो कैटेगरी वन है जहाँ पे H A U C L मिलता है लोअर रेट का, वो होता है नाइन थाउजेंड फीट से फिफ्टीन थाउजेंड फीट की हाइट पर। अगर पर्सन सर्विंग है तो उनको ये मिलेगा। और इसके अलावा अनकंजीनियल क्लाइमेट एरियाज हैं और बिलो हाइट नाइन थाउजेंड फीट है तो भी H A U C L मिलता है। H A U C H ये हायर रेट है, फिफ्टीन थाउजेंड फीट्स एंड अबव ये अलाउंस मिलता है, एक्सक्लूडिंग सियाचिन। सियाचिन के लिए अलाउंस नहीं मिलता है। एच ए यू सी एस यानी कि स्पेशल रेट जो स्पेसिफाइड एरिया बताए गए हैं अनकंजीनियल क्लाइमेट, अ, एरिया के लिए, वहाँ पे ये आपको स्पेशल रेट मिलता है जो कि सी एच एन अलाउंस का एटी परसेंट होता है।
आइए देखते हैं कि H A U C A की कंडीशंस क्या क्या हैं। H A U C L, H A U C H और H A U C S ये किस कंडीशन में है। Copy of the core notification should be attach with the D O two. मतलब आपके जब पार्ट टू ऑर्डर आप पीओ में भेजते हैं तो उस कंसर्न पीओ को जब पार्ट टू ऑर्डर की कॉपी जा रही है उसके साथ साथ आपके कोर नोटिफिकेशन की कॉपी का भी लगा होना बहुत जरूरी होता है। इसी तरह जो हाइट है, जो भी आप अलाउंस ले रहे हैं, H A you C L है, H A you C S है, तो ये जो हाइट है उसका आपके रिमार्क कॉलम में मेंशन होना बहुत जरूरी है कि आपकी जो यूनिट है वो कितनी हाइट पर है। इसी तरह the individual for whom allowance is notified should not be absent from the specified area on annual leave. आप एनुअल लीव पर और सिक लीव पर या किसी दूसरी तरह की कोई भी छुट्टी पर आपको ये अलाउंस नहीं मिलता है। आप वहां से अगर एब्सेंट होते हैं तो ये अलाउंस आपको नहीं मिलेगा, आपका अलाउंस सीज्ड हो जाएगा अदर देन कैजुअल लीव और टेम्परेरी ड्यूटी। लेकिन अगर आप कैजुअल लीव और टेम्परेरी ड्यूटी पे हैं तो ये अलाउंस आपको मिलेगा, बशर्ते कि वो चौदह दिन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि आप चौदह दिन से ज़्यादा कैजुअल लीव और टेम्परेरी ड्यूटी पर अपने उस स्पेसिफाइड एरिया से एब्सेंट नहीं रहेंगे तो ये आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप चौदह दिन से ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका ये पार्ट टू ऑर्डर सीज्ड हो जाता है, आपका ये ग्रांट सीज्ड हो जाता है। आइए देखते हैं कि H A you C A के रेट्स क्या हैं। H A U C L, H A U C H और H A you C S, ये तीनों allowances हैं, इनके रेट इस तरह से हैं as per seven C P C. H A U C L इसका रेट है two thousand seven hundred rupees per month. इसी तरह H A U C H इसका रेट है four thousand one hundred rupees per month और H A you C S इसका रेट है seventeen thousand three hundred rupees per month. ये तीनों रेट जो है वो PBORS को दिए जाते हैं एज पर।
एक और फील्ड एरिया अलाउंस है जो आपको मिलता है वो है S C C I A, यानी कि special compensatory counter insurgency allowance. जब आप काउंटर इंसर्जेंसी एरिया में एंटर होते हैं तो आपका ग्रांट का पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होता है और जब आप एग्जिट होते हैं तो आपका सीज का पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होता है और इसका नोटिफिकेशन आपके डी ओ टू में भी रहता है। काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में जो आपको S C C I A मिलता है उसके साथ साथ आप H A you C A भी ले सकते हैं, बशर्ते कि H A you C A की जो कंडीशन है वो फुलफिल हो रही हो। S C C I A आपको फील्ड यूनिट में भी मिल सकता है, पीस में भी मिल सकता है और मॉडिफाइड फील्ड एरिया के लिए भी मिल सकता है।
ये देखते हैं कि S C C I A के rate as per seven C P C क्या दिए जा रहे हैं। देखिए allowances अगर S C C I A है और एरिया, यहाँ पर एरिया वाइज आपको दिया जाएगा, तो एरिया अगर पीस एरिया है तो रेट है six thousand rupees per month. इसी तरह अगर मॉडिफाइड फील्ड एरिया है तो रेट है seven thousand four hundred and sixty nine rupees per month और फील्ड एरिया है तो रेट है nine thousand seven hundred rupees per month.
Siachen allowance. PBOR serving in Siachen glacier area are entitled for grant of Siachen allowance, यानी कि जो PBOR सियाचिन ग्लेशियर एरिया में है पोस्टेड उनको सियाचिन अलाउंस दिया जाएगा। Siachen allowance is admissible with CFA and CHAFA। आपको कंपनसेटरी फील्ड एरिया अलाउंस और compensatory highly active field area allowance, ये दो allowances के साथ आप सियाचिन अलाउंस ले सकते हैं। इसके अलावा कोई दूसरे कंपनसेटरी अलाउंस के साथ आपको ये नहीं मिलेगा, including HAUCA। This allowance will be ceased on the following circumstances. AL sick leave hospitalization on occurrence, यानी कि आप AL sick leave या हॉस्पिटलाइजेशन होते हैं तो ये अलाउंस आपका सीज्ड हो जाएगा। कैजुअल लीव और टेम्परेरी ड्यूटी बियॉन्ड 14 डेज, अगर 14 दिन से ज़्यादा आपका कैजुअल लीव होता है या टेम्परेरी ड्यूटी होगा तो ये अलाउंस आपका सीज्ड हो जाएगा। Siachen allowance and flying allowance are not granted concurrently, यानी कि सियाचिन अलाउंस के साथ आप फ्लाइंग अलाउंस नहीं ले सकते। ये दोनों अलाउंस आपको एक साथ नहीं मिलेंगे। अगर आपको ये अलाउंस लेना है तो दोनों में से आपको कोई भी एक अलाउंस ही मिलेगा, वो आपको चूज करना पड़ेगा कि आप कौन सा अलाउंस लेना चाहते हैं।
सियाचिन अलाउंस के रेट जो हैं वो इस तरह से हैं। एज पर सेवन सीपीसी जो PBORS को रेट दिया जाता है सियाचिन अलाउंस, उसका रेट है thirty thousand rupees per month.